Guys, my name is Virendra Singh. Welcome to the eLearnam platform. A very happy new year to all of you. Hope कि आप खुश होंगे और अपने फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे और अपना ध्यान भी रख रहे होंगे। सो, एक बार नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी को। जो भी आपके सपने हैं उनके लिए मेहनत करें और उन्हें अचीव जरूर करें। सो, मैं बहुत ज़्यादा इस वीडियो को ना खींचते हुए कुछ छोटी-छोटी पॉइंट्स पे बात करने वाला हूँ कि हमने अभी तक क्या सीखा। उस छोटी-छोटी चीज़ों पे अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो अंत तक जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों को दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा सो that कि वो भी इससे थोड़ा बहुत ले इन्फॉर्मेशन ले सके या मोटिवेशन ले सके और नए साल को और भी अच्छा कर सके। So I am not talking about any resolution. मैं जो किसी रेजोल्यूशन के ऊपर बात नहीं करने वाला हूँ या कुछ ऐसा नहीं बताने वाला हूँ जो कि आपको मैजिक क्रिएट कर देगा, बट कुछ चीज़ें जो होता 2020 में हुई और उससे हमने सीखा क्या, जो कि आगे किस तरीके से हमें आगे बढ़ना है और अपने आप को इम्प्रूव करना है। सबसे पहली चीज़, मैजिक के पीछे मत भागिए, अपना लॉजिक यूज करिए। पिछले साल आपको पता होगा, आपने खुद देखा होगा कि कितने चीज़ों ने कितने लॉजिक लॉजिकलेस चीज़ें चल रही थी, कितने ऐप्स बैन हुए, कितना सारा पॉलिटिशियंस या कितनी अलग-अलग चीज़ें जो कि आपके brain mapping, media and all without logic कुछ भी कर रहे थे। और ये सिर्फ और सिर्फ अगर आपने भी उन्हीं की तरह एक्ट करना शुरू कर दिया तो देश का कुछ नहीं होने वाला। This is a very simple, you are future scientist guys, you are like going to be lead the India, so please use your logic, अपने लॉजिक को लेके आइए। उसके बाद दूसरी चीज जो आपने सीखी, that is health is wealth, जो बहुत पहले से कहा जा रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ, हेल्थ is wealth बहुत पहले से कहा जा रहा है और ये आपको शायद पता चल चुका होगा। अगर हमारी हेल्थ है तो हमारा वेल्थ है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। अगर हेल्थ इज वेल्थ नहीं है, अगर आप करोड़ों रुपए कमा लो, आप कुछ भी कर लो, लेकिन अगर आपकी हेल्थ सही नहीं है तो आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। So focus on your health, अपने हेल्थ पे भी ध्यान रखें। तीसरी चीज, like don't depend on others. क्या हो रहा है कि हमने 2020 में डिपेंडेंसी को बहुत ज़्यादा दूसरे के ऊपर खो दिया, मतलब सोशल मीडिया की वजह से हर चीज़ सोशल मीडिया पे हम डिपेंडेंट होने लगे। इससे पहले कई सारी चीज़ें हम खुद जाके करते थे, खुद करते थे, लेकिन लाइक इस डिपेंडेंसी की वजह से हम जो है अपना, अपना जो है, अ, कहते हैं ना कि स्किल खो दे रहे हैं। एक छोटी सी चीज़ अगर मैं बात करूं, घर पे अगर आप एक, अ, मम्मी ने बोला कि बेटा खाना बना दो और आपने अपनी बड़ी सिस्टर से पूछ लिया कि यार मुझे खाना बनाना है, तो इट वाज लाइक कि बड़ी सिस्टर ने आपको बता दिया कि ये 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 डाल दो और आपने खाना बना दिया। जब आप दूसरी बार खाना बताओगे, क्योंकि आपने अपना ब्रेन यूज नहीं किया था, आपको फिर से सिस्टर से पूछना पड़ेगा कि यार ये बता दो कैसे बना था, फिर पूछना पड़ेगा, फिर पूछना पड़ेगा। लेकिन जब आप कोई भी चीज़ खुद कर रहे होते हो, गलतियां आपसे जरूर होंगी, कभी नमक ज़्यादा पड़ेगा, कभी मसाला पड़ेगा खाने के बनाने वक्त, लेकिन दोबारा जब आप वो सब्जी बना रहे होगे तो आपको पता होगा कि पिछली बार मुझसे ये गलती हुई थी, ये इस बार रिपीट नहीं होनी चाहिए। सो जब आप कोई भी चीज़ खुद करते हो तो आप एक्चुअली में अपने आप को इम्प्रूव कर रहे होते हो, आप अपनी गलती को देख पा रहे होते हो कि मुझसे कहाँ मिस्टेक हो रहा है। जब भी आप डिपेंडेंट होते हो, आपके अंदर की कमियां कभी भी नहीं इंप्रूव हो पाती, कभी भी एलिमिनेट नहीं हो पाती, जिसकी वजह से आप राइट डायरेक्शन पे नहीं जा पाते। सिमिलरली कहते हैं ना कि फोर्थ पॉइंट जिसके ऊपर मैं बात करने वाला हूं, that choose the right direction, not only never give up. अभी तक कई लोग सिर्फ never give up, never give up, never give up attitude पे चल रहे हैं, लेकिन नेवर गिव अप क्या मतलब, अगर मैं उल्टे डायरेक्शन में चल रहा हूं, मुझे जाना है दिल्ली, मैं जा रहा हूं पंजाब, तो कभी भी दिल्ली पहुंचूंगा मैं। सो इट वाज लाइक कि डायरेक्शन अगर सही नहीं होगा, चाहे जितना भी नेवर गिव अप कर लो, अगर आप सीढ़ी से ऊपर चढ़ रहे हो और आपको जाना था ग्राउंड फ्लोर पे, तो कभी भी ग्राउंड फ्लोर पे नहीं पहुंचोगे, ऊपर ही पहुंचोगे। तो it's a very simple logic कि मेहनत जरूरी है बट एक राइट डायरेक्शन में, और राइट डायरेक्शन आपको दिखाएंगे कुछ चीजें, जैसे कि फिफ्थ पॉइंट जिसको मैंने बोला दैट इज सेल्फ टॉक। ठीक है, इस साल एक छोटी सी चीज अपने साथ लेके आइए कि खुद से बातें करना सीखिए। कई सारे जो आपके पास सवाल होते हैं, कई सारी जो चीजें होती हैं, वो आप सेल्फ टॉक से इंप्रूव कर सकते हैं। ठीक है, बात करिए खुद से, जानिए खुद को और इंप्रूव करिए खुद को। ये पांच चीजें आपकी लाइफ में बहुत कुछ इंप्रूव करा सकती है। पहली चीज यूज योर लॉजिक। दूसरी चीज आपको जो बताई गई कि नॉर्मली हेल्थ इज वेल्थ आपको करना है। तीसरी चीज ये थी स्पून फीडिंग को अवॉइड करके सेल्फ डिपेंडेंसी को छोड़ दीजिए। फोर्थ चीज ये थी कि राइट डायरेक्शन को चूज करिए, और फिफ्थ चीज ये थी सेल्फ टॉक को इन्वॉल्व करिए। तो एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूं, लॉजिक यूज करिए, उसके बाद अपने हेल्थ का ध्यान रखिए और डिपेंडेंसी छोड़िए और राइट डायरेक्शन को चूज करिए एंड खुद से बातें करिए। चलिए, होप कि आपको ये टिप्स अच्छा लगा होगा। अप्लाई करिए अगर आपको अच्छा लगा है और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। और अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाह रहे हैं Csir के लिए तो जुड़ जाइए Unacademy प्लस पे, रेफरल कोड यूज करके वीरेन और Viren live to get the ten percent discount. और अगर आप GATE की तैयारी कर रहे हैं तो eLearnam के साथ जुड़ सकते हैं। मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, once again very happy new year, all the best.